Pronouncement का क्या अर्थ होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। प्रोनाउंसमेंट का अर्थ होता है ऐलान, यानी किसी चीज़ की घोषणा, प्रकाशन, मत, घोषणा, कथन, राय या निर्णय सुनाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह कोई उच्चारण नहीं कर सका या वह कुछ बोल नहीं सका, तो आप कहेंगे he could make no pronouncement, he could make no pronouncement. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने सरकारी नीति में बदलाव पर एक आधिकारिक घोषणा की, तो आप कहेंगे she made an official pronouncement on changes in government policy. She made an official pronouncement on changes in government policy.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।